आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन गिवन है। इसमें हमें एक body ए दिया गया है जिसकी mass m है, उसे ड्रॉप किया जाता है एक मीटर हाइट से, और दूसरी body बी गिवन है जिसकी mass 3m है और उसे ड्रॉप किया जाता है नाइन मीटर हाइट से। तो दोनों का रेशियो ऑफ टाइम टेकन पूछा जा रहा है टू रीच द ग्राउंड। ठीक है, this should be body A and B. A और बी के द्वारा ग्राउंड पे पहुँचने के लिए जो टाइम लगेगा उसकी रेशियो हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो देखते हैं दोनों का केस अलग-अलग समझते हैं। सपोज करो जो body ए है, ठीक है, एक body ए है और ये जो है ग्राउंड है, ठीक है, ये क्या है, ग्राउंड लेवल है हमारे पास, और दूसरी body क्या है, बी है, ठीक है। इसके लिए हाइट जो गिवन है हमारे पास वो कितनी है, वन मीटर। इसके लिए जो हाइट गिवन है वो कितनी है, वन मीटर, ठीक है, नहीं sorry this is nine metre. ये दोनों को ड्रॉप किया गया, ध्यान दीजिए जब हम ड्रॉप करते हैं तो इनिशियल वेलोसिटी दोनों को केस में क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे यू ए भी जीरो होगा, यू बी भी जीरो होगा। सपोज करते हैं कि जो टाइम लगता है ए के द्वारा यहाँ पहुँचने में दैट इज़ टी ए लगता है, और बी के द्वारा जो टाइम लगता है ग्राउंड पे पहुँचने में वो टी बी लगता है। दोनों के केस में एक्सलेशन कितना होगा, ठीक है, इसके केस में एक्सलेशन जी है, इसके केस में भी एक्सलेशन क्या है, जी होगा, क्योंकि जब body यहाँ से ड्रॉप किया गया तो इसमें और कोई फोर्स लग ही नहीं रहा है, सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है, कौन, एक्सलेशन ड्यू टू ग्रेविटी या फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी लग रहा है। तो ये मान के चलो अगर हम टेन लेके चलते हो, ten metre per second square, ये भी टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हम कह सकते हैं इसे, ठीक है, या इसकी ज़रूरत शायद नहीं पड़ी आगे हमें। अब आगे देखते हैं, तो जो ये डिस्टेंस ट्रेवल किया, this is suppose that H A and this is suppose that H B. हमारे पास टी ए एंड टी बी हमें फाइंड करना है। तो जो टाइम होता है यहाँ से ग्राउंड ले, ये टॉप से यहाँ पहुँचने में, वो टाइम कितना होता है, तो एस इक्वल टू हम लिख सकते हैं Newton second law of motion से, या सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से क्या लिखते हैं हम लोग, U T plus half A T square लिखते हैं। तो फोर ए के लिए लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, H A equals to U A into T A plus half A into T A का स्क्वायर, ठीक है। तो यू ए तो हमारे पास जीरो है और एच ए की वैल्यू वन है, plus half into ये हो जाएगा हमारे पास जी इंटू टी ए का स्क्वायर। तो टी ए बराबर कितना हो जाएगा, टू अपॉन जी का रूट हो जाएगा, ठीक है। ये हमारे लिए हो जाएगा फोर body ए के लिए। और सेम चीज़ हम फोर बी के लिए लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, H B equals to U B into T B plus half A into T B का स्क्वायर हो जाएगा। तो एच बी का वैल्यू नाइन है हमारे पास क्वेश्चन में गिवन, यू बी तो जीरो हो गया, ड्रॉप किया जा रहा है, तो plus half into G into T B का वैल्यू हमें फाइंड करना था। तो टी बी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, root two into nine upon G, तो ये बन जाएगा three into root two by G. हमें रेशियो फाइंड करना है किसका, T A upon T B का। तो रेशियो जब फाइंड करेंगे T A upon T B का, तो ये हो जाएगा रूट टू अपॉन जी और ये हो जाएगा three into root two upon G, जो हमने फाइंड कर चुका है। तो ये चीज़ और ये चीज़ कैंसिल हो जाएगी, तो ये हो जाएगी वन बाई थ्री। तो T A is to T B का जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा, वन इज टू थ्री का रेशियो आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इसमें से, one is to three, that is option number two correct होगा। आई होप आपको ये सॉल्यूशन समझ में आया होगा और ये कॉन्सेप्ट सारे समझ में आए होंगे। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।